आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Airtel Payment Bank को अगर आप क्लोज करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं तो दोस्तों आप कैसे कर सकते हैं। मैं दोस्तों आपको इस वीडियो में दो तरीका बताने वाला हूं कि कैसे आप Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं। अगर आप भी Airtel Payment Bank को क्लोज करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं परमानेंटली, तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं। मैं दोस्तों आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं कि कैसे आप Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं। Airtel Payment Bank close करने का बहुत सारा रीज़न हो सकता है। आपका दोस्तों कोई भी सा रीज़न हो और Airtel Payment Bank को क्लोज करना चाहते हैं परमानेंटली, तो इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं कि कैसे आप Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ वो तरीका दोस्तों आप ईमेल आईडी के थ्रू, यानी कि दोस्तों अपने मेल भेज के आप अपने Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं। कैसे आपको मेल करना है उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के जीमेल बॉक्स को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आप नीचे में देख सकते हैं एक कंपोज का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। सिंपल सा आपको कंपोज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों कंपोज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपका ईमेल आईडी ऊपर में शो करेगा। अब दोस्तों आपको Airtel Payment Bank के कस्टमर केयर का ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो कस्टमर आईडी को आपको कहाँ से मिलेगा मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और यहाँ पे वीडियो में भी देख सकते हैं, यहाँ पे यही कस्टमर आईडी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं अपना Airtel Payment Bank के कस्टमर केयर का यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दिया हूँ। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, सब्जेक्ट में आपको क्या लिखना है वो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। सब्जेक्ट में आपको लिखना है दोस्तों क्लोज अकाउंट, क्योंकि दोस्तों मैं Airtel Payment Bank को क्लोज करना चाहता हूं, तो आपको क्या करना है, क्लोज अकाउंट लिख देना है। क्लोज अकाउंट यहाँ पे सब्जेक्ट में आपको लिखना है। याद रहे दोस्तों, सबसे पहले जो भी ईमेल आईडी से आप मैसेज सेंड करना चाहते हैं, मेल भेजना चाहते हैं, वो अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद कस्टमर केयर यानी कि Airtel Payment Bank का कस्टमर केयर का ईमेल आईडी डाल देंगे। उसके बाद नीचे में आपको सब्जेक्ट जो दिखाई देगा, सब्जेक्ट में आपको क्या लिखना है, क्लोज अकाउंट, क्योंकि दोस्तों Airtel Payment Bank को क्लोज करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, तो क्लोज अकाउंट आपको लिख देना है। उसके बाद कंपोज ईमेल पे क्लिक करके आपको दोस्तों क्या लिखना है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैं ऑलरेडी पहले से लिखा हुआ हूँ, मैं यहाँ पे दोस्तों पेस्ट कर देता हूँ, आपको मैं दिखा दूंगा ये कैसे आपको यहाँ पे लिखना है। और दोस्तों ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यही दोस्तों आपको लिखना है। जो दोस्तों यहाँ पे मैं लिखा हूँ ये दोस्तों वॉलेट अकाउंट डिलीट करने के लिए, वॉलेट अकाउंट बंद करने के लिए आपको दोस्तों ये लिखना है। अकाउंट क्लोज करने के लिए दूसरा ईमेल लिखना है, मैं आपको बता दूं। सबसे पहले आपको अगर आप वॉलेट अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यही लिखना है, sir slash madam I want to Airtel Payment Bank but I am not able because wallet account is multiple. तो आपको यहाँ पे इसी तरह से आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद अपना नाम डाल देना है, उसके बाद आधार कार्ड का नंबर डाल देना है, उसका मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपको एक यहाँ पे आधार कार्ड का फोटो खींच लेना है और पैन कार्ड का फोटो खींच लेना है जीरोक्स करके। उसमें दोस्तों आप सिग्नेचर कर देंगे। अगर आप सिग्नेचर नहीं करते तो आप थंब मार के आपको दोस्तों उसको अटैच करना है। तो अटैच कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। ये मेल दोस्तों तभी भेजना है जब आप वॉलेट अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, क्लोज करना चाहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये वॉलेट अकाउंट को क्लोज करने के लिए आपको ये मेल सेंड करना है। अब दोस्तों बात करते हैं कि Airtel Payment Bank को क्लोज करने के लिए कौन सा यहाँ पे मेल करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, जो मैं लिख रहा हूँ यही लिखना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेल दोस्तों किसके लिए है। ये मेल दोस्तों अगर आप Airtel Payment Bank को क्लोज करना चाहते हैं परमानेंटली, तो दोस्तों आपको ये मेल सेंड करना है। आपको जिस तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है इसी तरह से आपको लिखना है, आपको घबराने की जरूरत नहीं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये दोस्तों मैं लिख के दे दूंगा, इसको कॉपी आप कर सकते हैं। आपको क्या करना है, इस तरह से लिख देना है, उसके बाद नीचे में अपना नाम डाल देना है, आधार कार्ड का नंबर डाल देना है, उसके बाद एक मोबाइल नंबर आपको डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या होगा, आधार कार्ड और पैन कार्ड का जीरोक्स कर लेना है, उसको दोस्तों फोटो खींच लेना है, जेपीजी में आपको बना लेना है। अगर दोस्तों आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आधार कार्ड का फोटो आपको जीरोक्स कर लेना है, उसमें आपको दोस्तों सिग्नेचर कर देना। अगर आप सिग्नेचर नहीं करते तो आपको थंब मार देना है। उसके बाद आपको अटैच करना है। अटैच कैसे करना है दोस्तों, ऊपर में देखिए दो ऑप्शन शो कर रहा है। आपको दोस्तों क्या करना है, फर्स्ट वाला जो ऑप्शन बना हुआ है इस पर आपको सिंपली क्लिक करके अटैच फाइल का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके जो भी आप यहाँ पे आधार कार्ड का जीरोक्स करके फोटो क्लिक किए हैं जेपीजी में, उसको दोस्तों आपको अटैच करना है। तो अटैच फाइल पे आप क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल में जो भी आप अटैच यहाँ पे आधार कार्ड का जीरोक्स करके उसमें सिग्नेचर किए हैं वो दोस्तों आपको फाइल यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको करना क्या होगा, ऊपर में सेंड का ऑप्शन दिखाई देगा, सेंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं एक सेंड का ऑप्शन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे आपका मेल चला जाएगा Airtel Payment Bank के कस्टमर केयर को। और दोस्तों 10 से 15 दिन के अंदर आपका दोस्तों Airtel Payment Bank close कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों पहला तरीका यही है कि आप मेल भेज के आप अपने Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि दूसरा तरीका क्या है, दूसरे तरीके से मैं कैसे बंद कर सकता हूँ Airtel Payment Bank को। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, अगर दोस्तों आपका Airtel Payment Bank में अकाउंट है और Airtel Payment Bank जो भी आप बनाए हुए हैं वो एयरटेल नंबर से ही बना हुआ है, यानी कि एयरटेल सिम से ही बना हुआ है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस नंबर पे कॉल करना है, यानी कि फोर डबल जीरो पे कॉल करना है। और अगर आपका Airtel Payment Bank में अकाउंट है और एयरटेल सिम से नहीं बना हुआ है Airtel Payment Bank, यानी कि आपका जियो से Airtel Payment Bank बना हुआ है या फिर बीएसएनएल या बीआई से बना हुआ है, तो आपको करना क्या होगा, इस नंबर पे कॉल करना पड़ेगा। इस नंबर पे कॉल करने के बाद आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ ही सेकंड में Airtel Payment Bank के कस्टमर केयर को यहाँ पे कॉल लग जाएगी। उसके बाद आपको बताना है कि Airtel Payment Bank मैं क्लोज करना चाहता हूँ। आपको एक रीजन पूछा जाएगा किस रीजन से आप Airtel Payment Bank close करना चाहते हैं। तो दोस्तों आपको एक रीजन देना पड़ेगा कि यहाँ पे दोस्तों आप इस रीजन से Airtel Payment Bank को क्लोज करना चाहते हैं। उसको बताएंगे। आपका दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर मांगेगा, आपका हो सकता है आपका नाम पूछे, आपका डेट ऑफ बर्थ पूछे, तो आपको बता देना है। उसके बाद आपका यहाँ पे डिटेल वेरीफाई करेगा।
जैसे ही डिटेल वेरीफाई हो जाएगा, यानी कि आपका यहाँ पे वेरीफाई कंप्लीट हो जाएगा, तो दोस्तों आपको बताया जाएगा कि आपका 10 से 15 दिन या फिर दोस्तों 20 दिन के अंदर airtel payment bank permanently close हो जाएगा। आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से आप दो तरीके से Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं। एक तरीका है ईमेल आईडी के थ्रू और दोस्तों दूसरा तरीका है Airtel Payment Bank के कस्टमर केयर को कॉल करके यहाँ पे Airtel Payment Bank को क्लोज कर सकते हैं।